ओम शांति। हम भगवान से जुड़े हुए हैं। उसका संपूर्ण ज्ञान हमारे पास है। डिवाइन विजडम हमें मिली है। दिव्य विवेक हमें प्राप्त है। हम हर घटना को दूसरे नज़रिए से देखने की प्रैक्टिस करेंगे अब। अब ड्रामा का ये पाँच हज़ार वर्ष का पार्ट पूरा हो रहा है। हमें घर वापस चलना है। सब हिसाब किताब यहीं चुकतू हो जाएँगे। हमारे ही नहीं, सबके। किसी को प्रकृति की ओर से कष्ट मिलेगा, उनकी ओर से विक्रम विनाश होंगे। किसी को आपदाएँ, विपदाओं की ओर से कष्ट मिलेगा, विक्रम विनाश होंगे। शरीर जल्दी जल्दी छूटेंगे, जल्दी जल्दी जन्म होंगे, इससे भी कर्म विनाश होंगे। हमें ये ज्ञान स्मृति में रख के साक्षी भाव बढ़ाना है। खेल चल रहा है नथिंग न्यू। तो आपके पास कोई बीमारियाँ आती हैं जो कि एक बहुत बड़ा चैलेंज हो गया वर्तमान विश्व के समक्ष, और क्योंकि कोई दवाई नहीं है, वैक्सीन नहीं है, इसलिए ज़्यादा परेशानियाँ हैं। डॉक्टर्स भी बीमार हो रहे हैं, डर से बहुत डॉक्टर ड्यूटी पे नहीं है। डर की बात भी बड़ी नेचुरल है, हर एक को डर होता है, हर एक को अपना जीवन प्रिय होता है। मरना तो कोई भी नहीं चाहता, क्योंकि और काम करने हैं संसार में और जीवित सबको रहना ही चाहिए। जो योग्य व्यक्ति हैं उन्हें तो अच्छी तरह लंबी आयु वाला होना चाहिए, ताकि संसार की सेवा करते हुए वे इस संसार से विदाई लें। तो हमें ड्रामा का ज्ञान है कि ये सब होना है, किसी को आज किसी को कल। जो पाप कर रहे हैं उनको भी सजाएं मिलनी है। तो हम सभी इन बीमारियों में, जैसे हमने चर्चा की है कि डॉक्टर्स के पास नहीं जा रहे हैं, पैसा नहीं है, आप गरीब हैं, आपको भिन्न भिन्न कठिनाइयाँ हो रही हैं, आप शिव बाबा में विश्वास रखें, उसका आह्वान करें और बीमारियों के समय विशेष रूप से इस संकल्प से आह्वान करें, हे वैद्यों के वैद्य, हे सुप्रीम सर्जन, हे मेरे परम पिता, हे मेरे खुदा दोस्त, आ जाओ, हमें इस बीमारी से मुक्त करो। जब हमारा बाप ही सुप्रीम सर्जन है, जब हमारा बाप ही सब बीमारियों को नष्ट करने वाला है, तो हमें चिंता क्यों? विश्वास रखें उसमें, स्थिति को अचल अडोल करें, क्योंकि अगर उसमें विश्वास नहीं होगा तो कुछ काम नहीं होगा। भले ही वो आपको शक्तियाँ दे भी, आपको वाइब्रेशंस दे भी, आप उसे रिसीव ही नहीं कर पाओगे। विश्वास और भावनाएं हमारी रिसीव करने की शक्ति को, हमारी ग्रहण करने की शक्ति को बहुत बहुत बढ़ा देते हैं। तो हम ड्रामा के ज्ञान को यूज़ करें विभिन्न परिस्थितियों में। हमारे साथ स्वयं भगवान है। जो कल पहले हुआ था वही हो रहा है। और विशेष रूप से जो पास्ट हो गया उसको बार बार याद करके अपनी शक्तियों को नष्ट न करें, अपनी स्थिति को न बिगाड़ें, अपने संस्कारों को दूषित न करें। जो पास्ट हो गया वो हो गया, अब वो रिपीट नहीं होगा जल्दी, पाँच हजार साल के बाद रिपीट होगा। उसे पहले ही हम रिपीट करने लगते हैं अपने मन में, इसलिए स्थिति बिगड़ने लगती है। तो ये ड्रामा का ज्ञान बहुत सुंदर है। जो घटना एक बार हो गई वो पाँच हजार वर्ष में दोबारा नहीं होगी। तो ये बहुत ही गहरी बात है। जिनके पास ड्रामा का ज्ञान है वो इस ज्ञान का यूज करते हुए अपनी स्थिति को अचल अडोल बनाएँगे। किसी प्रियजन की मृत्यु हो गई, किसी प्रियजन को कष्ट बहुत हो रहा, मृत्यु नहीं कष्ट हो रहा, उसको कैंसर हो गया है, डॉक्टर्स ने मना कर दिया है, सबने जवाब दे दिया है, तो भी आप उसको गुड वाइब्रेशंस दें, अपनी योग की शक्तियों का प्रयोग करें। ड्रामा के ज्ञान से पहले अपने मन को अचल अडोल बनाएँ और उसको भी शांत बना दें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। संकल्प शक्ति का प्रयोग करें, मेडिसिन्स का प्रयोग करें, घरेलू चीज़ें बहुत हैं उनका प्रयोग करें। हल्दी बहुत अच्छी दवाई है, आप रात को थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा लेंगे तो गर्मी करेगी, थोड़ी सी दूध के साथ या पानी के साथ ले लें, आपको हेल्दी रखेगी, एंटीबायोटिक भी है, इम्यून पावर भी बढ़ेगी। तो इस तरह हम अपने को विचलित न करें, आगे बढ़ाएँ, दूसरों को भी आगे बढ़ाएँ, स्वयं को भी आगे बढ़ाएँ और इस संसार में पूर्णिमा के चंद्रमा की तरह चमकने लगे। ओम शांति।